ओके रिया, जस्ट अब हाथ की थोड़ी मूवमेंट करो ऐसी। ओके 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 ओके, या आ, अपना हाथ खोलो। ओके, तुम बहुत जल्द ठीक हो गई हैं। ओके, अब मैं दवाई लिख देता हूँ और उसे एक हफ्ते तक लेना है, ठीक है? और मुझे लगता है कि तुम दोस्तों के साथ खेलने के लिए एकदम सही हो, लेकिन थोड़ी सावधानी बरतना ज़रूरी है।
जी अच्छा। अ, पिछली बार जब मैं यहाँ पे आई थी तब आपने कुछ रोगों के बारे में मुझे जानकारी दी थी।
हम्म।
मैंने अपने दोस्तों को भी दी।
Okay, that's like a good girl. तो तुम्हारे दोस्तों को तुम्हारी तारीफ करनी चाहिए थी।
हाँ, उन्होंने किया, लेकिन उसके बाद उन्होंने मुझसे कुछ सवाल किए जिनके जवाब मैं नहीं दे पाई। क्या मैं वो सवाल आपसे पूछ सकती हूँ?
तुम और तुम्हारे दोस्तों की समस्या का समाधान करना तो मेरा सौभाग्य होगा <laughs> क्योंकि वो रोगों के और स्वास्थ्य के बारे में तुम्हारा ज्ञान बढ़ाता है।
पिछली बार आपने मुझे बताया था कि कुछ रोग जन्म से होते हैं जो जन्म के समय से हो जाते हैं, और कुछ रोग बाह्य कारणों से होते हैं जैसे वातावरण के जीव जंतुओं के कारण, और जिन्हें अधिग्रहित रोग कहते हैं।
हाँ, ये सही है।
मैंने आपको मेरी सहेली निशा के बारे में बताया था जो बुखार और ठंड के कारण बीमार थी और उसे स्वस्थ बच्चों से दूर रहने की सलाह दी थी। आपने मुझे समझाया था कि निशा को संसर्ग हुआ है जो दूसरों में फैल सकता है, इसीलिए उसे मिलने जुलने की, पाठशाला में जाने की या फिर हमारे साथ खेलने की अनुमति नहीं थी। जबकि मुझे चोट आई थी और मुझे फ्रैक्चर हुआ था और ये रोग स्वस्थ व्यक्तियों में नहीं फैल सकता, इसीलिए मुझे सबसे मिलने की अनुमति थी।
हाँ रिया, ये भी सही है, किंतु मैं तुम्हारी आशंका नहीं समझ पाया।
हाँ, तो मेरे दोस्तों ने मुझसे पूछा कि अधिग्रहित संसर्गशील रोग में और अधिग्रहित चोट में क्या अंतर है, और मैं भी नहीं बता पाई। क्या आप मुझे विस्तार से बता सकते हैं?
क्यों नहीं, पिछली बार हम उसके विस्तार में नहीं गए थे। मैं अब ज़रूर बताऊंगा, लेकिन उसके पहले मुझे एक मिनट का टाइम दो। हेलो, हाँ, बाहर कितने पेशेंट्स खड़े हैं? हाँ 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 हाँ, ओके ओके ओके, उन्हें बस पंद्रह मिनट के बाद अंदर भेजो। या thank you. या अब हम शुरुआत कर सकते हैं।
अ, डॉक्टर, आपको यकीन है ना, अगर बाहर पेशेंट है तो मैं रुक सकती हूँ?
No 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 no, it's absolutely fine. या तो अब मैं तुम्हें विस्तार से बताता हूँ।
ओके डॉक्टर, शुरू करें।
सो बेसिकली अधिग्रहित रोगों का वर्गीकरण दो विभागों में किया जाता है। ये वर्गीकरण रोगी के माध्यम से स्वस्थ लोगों में फैलने की क्षमता के आधार पर किया जाता है। रोग दो प्रकार के होते हैं। संक्रामक रोग, ये रोग जैविक एजेंट के कारण होते हैं और इन एजेंटों को पैथोजेंस कहा जाता है। पैथोजन संज्ञा की उत्पत्ति बहुत ही दिलचस्प है। इसका निर्माण ग्रीक शब्द का पैथोस, जिसका मतलब होता है पीड़ित होना या दुखी महसूस होना, जो कि हम जब अस्वस्थ होते हैं तब होता है।
तो पैथोजन का मतलब है जो एजेंट्स कमजोरी या रोग के माध्यम से पीड़ा देते हैं, पैथोस तैयार करने वाले एजेंट। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो पैथोजन रोग निर्माण करने वाले एजेंट है जो बैक्टीरिया, प्रोटिस्ट, पैरासाइटिक वर्म्स या वायरस इनमें से किसी भी जैविक वर्ग के हो सकते हैं। आमतौर पर संक्रामक जीवाणु या पैथोजेंस के कारण होने वाले रोगों को संक्रामक कहा जाता है।
डॉक्टर, यानी ये रोग पैथोजन एजेंट रोगी के शरीर से स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में जाते हैं और फैलते हैं।
बिल्कुल सही रिया। चूंकि ये रोग सूक्ष्मजीव या विषाणु के कारण होते हैं, इसलिए ये आसानी से बाधित व्यक्ति से स्वस्थ व्यक्ति में संचारित हो सकते हैं। इसी कारण संक्रमित रोगों को संपर्क रोग भी कहते हैं। जब स्वस्थ व्यक्ति रोगी के शारीरिक संपर्क में, स्त्राव के अथवा टिश्यूज के संपर्क में प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप में, यानी संक्रमित वस्तु यानी ब्रश, कंघी, कपड़े का उपयोग करता है, तब पैथोजन और रोग फैलते हैं। पैथोजन के कारण अन्न, हवा या पानी का प्रदूषण भी बहुत लोगों के रोग फैलने के लिए जिम्मेदार होता है।
मतलब संपर्कशील रोगों के बारे में हम कह सकते हैं जो रोग पैथोजेंस के कारण होते हैं और रोगी से स्वस्थ व्यक्ति में आसानी से फैल सकते हैं।
एकदम सही रिया, तुम बहुत होनहार लड़की हो। हम आगे चले?
हाँ, बस एक सवाल है, क्या आप मुझे अलग-अलग प्रकार के पैथोजेंस के बारे में बता सकते हैं?
हाँ, इनफैक्ट संक्रामक या संपर्कशील रोग उनके कारण वाचक एजेंट या पैथोजेंस के आधार पर विभाजित किए जाते हैं। ओके, मैं तुम्हें कुछ चार्ट और इमेजेस दिखाता हूं। पहला है बैक्टीरियल जीवाणु। ये रोग बैक्टीरिया वर्ग के प्रोकैरियोटिक एक पेशीय सूक्ष्मजीवों के कारण होते हैं। Tuberculosis, leprosy, typhoid, cholera, syphilis, tetanus आदि इनके कारण होने वाले रोगों के कुछ उदाहरण हैं। तो दूसरा है प्रोटोजोअल रोग। प्रोटिस्ट वर्ग से संबंध रखने वाले यूकैरियोटिक एक पेशीय सूक्ष्मजीवों के कारण ये रोग होते हैं। Amoebiasis, malaria, sleeping sickness, toxoplasmosis ये प्रोटोजोअल रोग के कुछ उदाहरण हैं। तीसरा है फंगल रोग। इन रोगों के कारणवाचक पैथोजेंस एक पेशीय अथवा बहुपेशीय यूकैरियोटिक सूक्ष्मजीव हैं जो फंगी वर्ग से होते हैं। ज्यादातर इंसानों में पाए जाने वाले फंगल रोग है ringworm, athlete's foot, candidiasis etcetera. चौथा है हेमेंथिक रोग अथवा कृमि संक्रमण। इन रोगों के कारणवाचक पैथोजेंस बहुपेशीय छोटे कीड़े पैरासाइटिक वर्ग से प्लैटीहेलमिन्थिस होते हैं।
चपटे कृमि, tape worm, liver fluke etcetera. Aschelminthes round worm यानी एस्करिस, पिनवर्म्स, हुकवर्म्स इत्यादि। एस्कराइसिस, फिलराइसिस, एलिफेंटाइसिस, टाइनाइसिस इत्यादि। और पांचवा है वायरल रोग। ये विषाणु अपेशीय संक्रामक जीव होते हैं जो परित्याग इंट्रासेल्युलर पैरासाइट्स होते हैं, इसीलिए वे बहुत प्रकार के पेशियों में संक्रमण कर सकते हैं। वायरल रोगों के उदाहरण हैं influenza, hepatitis, AIDS, dengue, rabies, chicken pox, measles etcetera. तुम्हारे प्रश्न का उत्तर मिल गया रिया?
जी हाँ डॉक्टर, मिल गया उत्तर। अब मुझे अच्छी तरह से समझ में आया है कि मेरी सहेली निशा, जो शायद वायरल संक्रमण के कारण बीमार थी, उसे घर में रहने की सलाह दी गई ताकि संक्रमण करने वाला वायरस उसके संपर्क में आने वाले लोगों में न फैले। और हाँ, कुछ साल पहले स्वाइन फ्लू के चलते हमारी पाठशाला को टर्म के बीच में छुट्टी दी थी। अब मुझे विश्वास है कि लोगों में रोग न फैले इसलिए ऐसा किया गया था।